हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से पैरामेडिकल के number one channel study with Ritesh में। तो दोस्तों, आज की क्लास बहुत ही ज़्यादा शानदार होने वाली है, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगी, क्योंकि आज की क्लास में हम लोग सामान्य ज्ञान के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे जो आपके पैरामेडिकल एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। तो चलिए बच्चों, आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो क्लास को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप लोग हमारे चैनल पे नए हैं, पहली बार है, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को हिट कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे। तो पहला क्वेश्चन है, कौन एक प्रसिद्ध टीवी एंकर है? कौन एक प्रसिद्ध टीवी एंकर है? संतोष सिंह, अभिषेक सिंघवी, नेस वाडिया या करण थापर? जल्दी से बता दीजिए प्यारे बच्चों, बेहद सिंपल प्रश्न है और ठीक इसी टाइप के प्रश्न आपके एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। तो कौन एक प्रसिद्ध टीवी एंकर है? तो वेरी गुड, यदि आपने जवाब दिया है ऑप्शन नंबर डी यानी करण थापर, then आपका आंसर सही है, है ना। तो करण थापर एक प्रसिद्ध टीवी एंकर है। चलिए स्टूडेंट, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और अगला प्रश्न है, अधिकतम कितने लोगों को एक क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया जा सकता है? यानी अधिकतम कितने लोगों को एक क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया जा सकता है? तो बताइए, दो लोगों को, तीन लोगों को, चार लोगों को या छह लोगों को? जल्दी से बताइएगा बच्चों। तो वेरी गुड स्टूडेंट, यदि आपने जवाब दिया है ऑप्शन नंबर बी यानी थ्री, जी हाँ दोस्तों, अधिकतम तीन लोगों को जो है एक क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया जा सकता है। अच्छा देखिए, नोबेल पुरस्कार का क्षेत्र का बात आया है तो मुझे आप लोग ये बता दीजिए, जो नोबेल पुरस्कार है ना, नोबेल पुरस्कार ये कितने क्षेत्रों में दिया जाता है? जल्दी से बताइएगा बच्चों। प्रश्न ये मैं पूछ देता हूँ, नोबेल पुरस्कार, जी हाँ दोस्तों, नोबेल पुरस्कार जो है कितने क्षेत्रों में दिया जाता है? कितने क्षेत्रों में दिया जाता है? जल्दी से बताएंगे सभी विद्यार्थी, नोबेल पुरस्कार कितने क्षेत्रों में दिया जाता है? तो जी हाँ दोस्तों, यदि आप बता रहे हैं आंसर छः क्षेत्र, then आपका आंसर सही है। तो आइए उन छः क्षेत्रों के बारे में जान लेते हैं कि कौन-कौन सा क्षेत्र है जिनमें नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। ठीक है, तो देखिए बच्चों, ध्यान दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न। हाँ जी, ध्यान दीजिएगा बच्चों। तो देखिए, नोबेल पुरस्कार छः क्षेत्रों में दिया जाता है। तो पहला है चिकित्सा के क्षेत्र में दिया जाता है, है ना, चिकित्सा के क्षेत्र में दिया जाता है। दूसरा जो क्षेत्र है वो अर्थशास्त्र के क्षेत्र में दिया जाता है, अर्थशास्त्र के क्षेत्र में दिया जाता है। तीसरा जो क्षेत्र है बच्चों, शांति के क्षेत्र में भी दिया जाता है। चौथा क्षेत्र है साहित्य, है ना, साहित्य यानी लिटरेचर के भी क्षेत्र में दिया जाता है। पांचवा भौतिकी के क्षेत्र में भी दिया जाता है। और छठा क्षेत्र है रसायन, रसायन के क्षेत्र में भी दिया जाता है। तो इन छह क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। अब देखिए बच्चों, नोबेल पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी? तो नोबेल पुरस्कार की शुरुआत वर्ष 1901 में हुई थी।
ठीक है, वर्ष 1901 में हुई थी। यानी इस पुरस्कार की शुरुआत जो हुई थी बच्चों, नोबेल पुरस्कार की जो शुरुआत हुई थी वो कब हुई थी? 1901 ईस्वी में हुई थी। और ये नोबेल पुरस्कार किसकी याद में दिया जाता है, किसकी स्मृति में दिया जाता है, क्या आप लोग बता सकते हैं ये किसकी याद में दिया जाता है? तो ये बच्चों स्वीडन के एक वैज्ञानिक थे अल्फ्रेड नोबेल, है ना, स्वीडन के एक वैज्ञानिक थे अल्फ्रेड नोबेल। ये वही अल्फ्रेड नोबेल है जिन्होंने डायनामाइट की खोज की थी, ठीक है। तो ये किसकी स्मृति में दिया जाता है? अल्फ्रेड नोबेल, स्वीडन के एक वैज्ञानिक थे अल्फ्रेड नोबेल, इन्हीं की याद में जो है ये नोबेल पुरस्कार स्वीडन देश के द्वारा जो है दिया जाता है, ठीक है। चलिए स्टूडेंट बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला प्रश्न है, खाना के लिए नमक बनाने का जो अधिकार है वो किसके उपरांत मिला? Poona pact, Karachi session, Gandhi Irwin समझौता या तृतीय गोलमेज सम्मेलन। जल्दी से बताइएगा, खाना के लिए, है ना, खाना के लिए जो नमक बनाने का अधिकार था वो किसके उपरांत मिला था? तो जी हाँ दोस्तों, यदि आप लोग जवाब दे रहे हैं गांधी इरविन समझौता, जी हाँ गांधी इरविन समझौता के उपरांत मिला था खाना के लिए नमक बनाने का अधिकार, ठीक है। अब देखिए बच्चों, यदि हम लोग बात करें गांधी इरविन समझौता ये कब हुआ था, क्या आप लोग बता सकते हैं? गांधी इरविन समझौता ये कब हुआ था? तो बच्चों याद रखिएगा 5 मार्च 1931 को, 5 मार्च 1931 को हुआ था। अब देखिए पूना पैक्ट है, ये कब हुआ था बच्चों, है ना, पूना पैक्ट यानी इसको पूना समझौता भी कहते हैं, है ना। तो ये कब हुआ था बच्चों? ये हुआ था 24 सितंबर 1932 को। कब हुआ था? 24 सितंबर 1932 को हुआ था। आपको ये दोनों चीज़ याद रखना है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी जिसका शॉर्ट फॉर्म है आईसीसी, यानी इंग्लिश में इसको इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल भी कहते हैं, इसका मुख्यालय पूछा है कहाँ पर है? कहाँ पर है? दुबई में, यूके में, ऑस्ट्रेलिया में या साउथ अफ्रीका में? जल्दी से बता दीजिए प्यारे बच्चों आईसीसी, जी हाँ दोस्तों आईसीसी का मुख्यालय कहाँ है? तो वेरी गुड, यदि आप लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर ए यानी दुबई, है ना, जिसको यूएई भी कहते हैं, यूनाइटेड अरब अमीरात, ठीक है। तो आईसीसी का मुख्यालय कहाँ है? दुबई में है। बच्चों बात आई है आईसीसी की, तो इसकी स्थापना भी बता दीजिए कि इसकी स्थापना कब हुई थी। तो प्यारे बच्चों इसकी स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो याद रखना है 15 जून 1909 में। हाँ जी, 15 जून 1909 में जो है इसकी स्थापना हुई थी। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो चलिए स्टूडेंट अगला प्रश्न है, किसने भारत पर 17 बार चढ़ाई की, यानी किस शासक ने भारत पर लगातार 17 बार आक्रमण किया था? बताइए, अलाउद्दीन खिलजी, रजिया सुल्तान, मोहम्मद गजनवी या फिरोज शाह तुगलक। जल्दी से बताना है, बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन हो जाता है ये आपके paramedical exam point of view से, तो जल्दी से बताना है किस शासक ने भारत पर सत्रह बार आक्रमण किया था? तो वेरी गुड, यदि आप लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर सी यानी मोहम्मद गजनवी। जी हाँ दोस्तों, मोहम्मद गजनवी ने भारत पर सत्रह बार आक्रमण किया था और साथ ही साथ बच्चों इसने सोमनाथ मंदिर को भी लूटा था। तो प्रश्न पूछा जा सकता है कि सोमनाथ मंदिर को मोहम्मद गजनवी ने कब लूटा? जी हाँ दोस्तों, सोमनाथ मंदिर को, है ना, बहुत ही फेमस मंदिर है बच्चों सोमनाथ मंदिर, इसको मोहम्मद गजनवी ने कब लूटा था? मोहम्मद गजनवी ने कब लूटा था? तो याद रखना है बच्चों एक हज़ार पच्चीस ईस्वी में, है ना, याद रखना है एक हज़ार पच्चीस ईस्वी में अफगानिस्तान के गजनी के सुल्तान मोहम्मद गजनवी ने सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया था और इसके बाद मंदिर को पूरी तरह से तहस नहस करके लूट लिया था। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ स्टूडेंट। अच्छा, यहाँ से देखिए अलाउद्दीन खिलजी की बात आई है तो एक प्रश्न ये भी बन जाता है कि अलाउद्दीन खिलजी का दरबारी कवि कौन था? अलाउद्दीन खिलजी का दरबारी कवि कौन था बच्चों? बहुत ही फेमस नाम है उनका, अमीर खुसरो। कौन था? अमीर खुसरो। तो अलाउद्दीन याद रखना है, है ना, याद रखना है। अलाउद्दीन खिलजी के दरबारी कवि कौन थे? अमीर खुसरो थे। इन्होंने ही तबला का आविष्कार किया था। ठीक है, तबला और सितार का आविष्कार किसने किया था? अमीर खुसरो के द्वारा ही किया गया था। अब देखिए बात आई है रजिया सुल्तान जी के बारे में, तो यहाँ से प्रश्न ये बन जाता है कि भारत की प्रथम महिला शासक कौन थी? भारत की प्रथम महिला शासक कौन थी, है ना, भारत की प्रथम, भारत की प्रथम महिला शासक कौन थी बच्चों? तो ये रजिया सुल्तान जी थी। भारत की प्रथम महिला शासक कौन थी? रजिया सुल्तान जी थी। अब देखिए बच्चों फिरोज शाह तुगलक जी बच गए हैं, तो इनके बारे में भी जान लेते हैं। ठीक है, तो एक प्रश्न ये बन जाता है कि किस सुल्तान ने, किस सुल्तान ने हक ए सर्व नामक सिंचाई कर लगाया था? देखिए प्रश्न ऐसे बनेगा कि सुल्तान ने हक ए सर्व नामक सिंचाई कर लगाया था। एक कर था, एक टैक्स था सिंचाई पे, सिंचाई पे, है ना, सिंचाई जो आप लोग जानते हो, है ना। तो किस सुल्तान ने हक ए सर्व नामक सिंचाई पर कर लगाया था? कर लगाया था यानी टैक्स लगाया था। तो ये कौन था? फिरोज शाह तुगलक था। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ स्टूडेंट। तो अगला प्रश्न है, यहाँ पे ध्यान देना है, वियना कहाँ की राजधानी है? जल्दी से बताइए, ऑस्ट्रिया या ऑस्ट्रेलिया, हंगरी या डेनमार्क? जल्दी से बताइएगा बच्चों, हर एक स्टूडेंट जवाब देंगे बिल्कुल फास्ट।
हाँ जी, ऑस्ट्रिया। देखिए यहाँ पे प्रश्न ये है, वियना कहाँ की राजधानी है? तो जी हाँ दोस्तों, वियना कहाँ की राजधानी है? तो ये ऑस्ट्रिया की राजधानी है। वेरी गुड स्टूडेंट, यदि आपने जवाब दिया है ऑप्शन नंबर ए, then आपका आंसर सही है। तो ऑस्ट्रिया की राजधानी क्या है बच्चों? वियना है, वियना, ठीक है। और ये यूरोपीय देश है, यानी यूरोप के देश ऑस्ट्रेलिया, यूरोप के देश ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना है, है ना। और यहाँ पे राष्ट्रीय दिवस 26 अक्टूबर को मनाया जाता है। और यहाँ की मुद्रा क्या है बच्चों? ऑस्ट्रिया देश की जो मुद्रा है, करेंसी है, वो क्या है? तो याद रखना है यूरो है, यूरो, ठीक है, यूरो है, ठीक है। अब देखिए ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो यहाँ की राजधानी क्या है? कैनबरा। क्या है बच्चों? ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है? कैनबरा है। और हंगरी की राजधानी कहाँ है? बुडापेस्ट है। देखिए राजधानी से भी प्रश्न पूछा गया है, देश और उनकी राजधानी से भी प्रश्न पूछा गया है, है ना, पूछा जा चुका है। तो ठीक है बच्चों, हंगरी की राजधानी बुडापेस्ट। और यहाँ पे डेनमार्क की राजधानी क्या हो जाएगी, जल्दी से बताइए। तो वेरी गुड, डेनमार्क की राजधानी कहाँ है बच्चों? कोपेनहेगन, ठीक है, कोपेनहेगन है। डेनमार्क की राजधानी क्या है? कोपेनहेगन। अब देखिए बच्चों, पैरामेडिकल 2021 की परीक्षा में एक क्वेश्चन पूछा गया था देश की राजधानी के बारे में, है ना। एक देश है बच्चों मानगुआ, ठीक है, एक देश है मानगुआ, यहाँ की राजधानी पूछ लिया था, है ना। आप में से काफ़ी बच्चे एग्जाम दिए होंगे तो ये क्वेश्चन पता है, पहला क्वेश्चन यही था, है ना, आपके जीके के पेपर का पहला क्वेश्चन यही था। 2021 का जो पेपर हुआ था बच्चों Bihar paramedical का, उसमें पहला क्वेश्चन आई थिंक यही था। बताइए तो आप लोगों में से काफ़ी बच्चे एग्जाम दिए होंगे ना, तो जल्दी से बताइए क्वेश्चन था कि नहीं था, मानगुआ की राजधानी क्या है, ऐसा प्रश्न था कि नहीं था बच्चों? था ना। तो जल्दी से बता दीजिए मानगुआ की राजधानी क्या है? निकारगुआ। क्या है बच्चों? निकारगुआ, याद रखना है, ठीक है, पूछा जा सकता है, जीके के प्रश्न काफ़ी रिपीट होते हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ स्टूडेंट। यदि क्लास अच्छी लग रही हो तो एक लाइक जरूर दे दीजिएगा। चलिए स्टूडेंट, अगला प्रश्न है पैराडाइज लॉस्ट किसने लिखी? बच्चों ये एक बहुत ही अच्छी पुस्तक है पैराडाइज लॉस्ट। इस पुस्तक के रचनाकार कौन है? मिल्टन, आदम स्मिथ, यानी एडम स्मिथ इनका नाम है, ठीक है, यहाँ पे गलत प्रिंट दे दिया गया है, एडम स्मिथ है। और तीसरा ऑप्शन है डार्विन, चौथा ऑप्शन है शेक्सपियर। जल्दी से बताइए paradise paradise lost, paradise lost इस पुस्तक के रचनाकार कौन है? तो जी हाँ दोस्तों, यदि आप लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर ए यानी मिल्टन, देन आपका आंसर सही है, ठीक है। तो मिल्टन एक लेखक है और इन्हीं के द्वारा जो है ये पुस्तक पैराडाइज लॉस्ट लिखी गई है। देखिए बात करेंगे डार्विन, तो ये भी एक बहुत ही फेमस राइटर है, इन्होंने भी एक पुस्तक लिखी है थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन। पूछ लेता है बच्चों थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन, है ना, थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन नामक पुस्तक के रचयिता कौन है? तो डार्विन है। देखिए शेक्सपियर, इनका तो नाम आप सभी लोग जानते होंगे। तो शेक्सपियर के द्वारा भी कई सारी पुस्तकें हैं, जिनमें से एक बहुत ही फेमस पुस्तक है ओथेलो।
ओथेलो नामक पुस्तक के रचयिता कौन है? तो शेक्सपियर है। तो अब बात करेंगे हम लोग एडम स्मिथ जी के बारे में। तो इनसे रिलेटेड भी एक क्वेश्चन आपके पैरामेडिकल के एग्जाम में पूछा जा चुका है। देखिए इनके द्वारा भी कई सारी पुस्तकें लिखी गई हैं, जिनमें से एक पुस्तक है द वेल्थ ऑफ नेशन। तो एक प्रश्न इंपॉर्टेंट हो जाता है, द वेल्थ ऑफ नेशन ये आपके एग्जाम में आ रखा है, पैरामेडिकल 2020 की परीक्षा में ये आ रखा है। द वेल्थ ऑफ नेशन पुस्तक किनकी कृति है, यानी द वेल्थ ऑफ नेशन के रचनाकार कौन है? तो ये हैं बच्चों एडम स्मिथ, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ स्टूडेंट। तो चलिए स्टूडेंट अगला प्रश्न है, बिहार का राजकीय फूल क्या है? बिहार का राजकीय फूल क्या है? पलाश, जरूल, गेंदा या कमल? जल्दी से बताइएगा बिहार का राजकीय फूल। जी हाँ, बिहार का राजकीय फूल के बारे में पूछा है, तो ये क्या है बच्चों? गेंदा है। यानी यदि आपने आंसर दिया है ऑप्शन नंबर सी, देन आपका आंसर सही है। तो बिहार का जो राजकीय फूल है वो क्या है? गेंदा है, ठीक है। अब देखिए बच्चों राजकीय वृक्ष की बात करें, बिहार का राजकीय वृक्ष तो वो कौन सा है? तो आप सभी को मालूम होना चाहिए पीपल है। कौन सा है? पीपल है, है ना। यदि मैं आपसे पूछूं बिहार का राजकीय पक्षी, जी हाँ दोस्तों बिहार का राजकीय पक्षी कौन सा है बताइए तो? बिहार का राजकीय पक्षी तो ये है गौरैया। कौन है? गौरैया है, आपको याद रखना है। और बिहार का राजकीय पशु बताइए तो, बिहार का राजकीय पशु कौन सा है? तो ये है बच्चों बैल, ठीक है, बैल आपको याद रखना है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ स्टूडेंट। चलिए स्टूडेंट अगला प्रश्न है, किस पुस्तक के कारण लेखक या लेखिका को पुलित्जर पुरस्कार मिला? जी हाँ दोस्तों, पुलित्जर पुरस्कार जो पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है, तो आपको बताना है किस पुस्तक के कारण लेखक या लेखिका को कभी पुलित्जर पुरस्कार मिला था। बताइए, द गोल्डन गेट या फ्यूरी या द नेमसेक या इंग्लिश अगस्त। तो याद रखना है बच्चों ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, यानी द नेमसेक पुस्तक के कारण जो है पुलित्जर पुरस्कार मिला था और ये पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाने वाला पुरस्कार है, ठीक है, ये पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है, पत्रकारिता के क्षेत्र में, ठीक है, पत्रकारिता के क्षेत्र में ये पुरस्कार दिया जाता है। चलिए स्टूडेंट अगला प्रश्न है, पिरामिड कहाँ पर है? बताइए तो पिरामिड कहाँ पर है? ब्राज़ील में, ईरान में, इजिप्ट में या इराक में? जल्दी से बताइए प्यारे बच्चों, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। पिरामिड, पिरामिड से रिलेटेड है, तो पिरामिड कहाँ पर है? तो वेरी गुड, कहाँ है ये? इजिप्ट में है, है ना। तो ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। और इजिप्ट की राजधानी की बात करें तो कहाँ है बच्चों? ये कायरो है, कायरो, ठीक है। अब देखिए बच्चों यहाँ पे दो देश हैं, ईरान और इराक, तो दोनों देश का प्राचीन नाम पूछा गया है। इराक का भी पूछा गया है, है ना, काफ़ी बार इराक का तो काफ़ी बार पूछा गया है कि इराक देश का प्राचीन नाम क्या था, बताइए तो।
इराक देश का प्राचीन यानी पुराना नाम क्या था? जल्दी से बताएंगे सभी स्टूडेंट, इराक देश का प्राचीन यानी पुराना नाम क्या था? तो ये था बच्चों मैसोपोटामिया। क्या था? मैसोपोटामिया था, ठीक है, मैसोपोटामिया याद रखना है। और ईरान देश का प्राचीन नाम क्या था? पर्शिया, ठीक है, पर्शिया, ये भी याद रखना है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज की इस क्लास में इतना ही। यदि आज की क्लास अच्छी लगी होगी तो एक लाइक जरूर दे दीजिएगा और अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा इस क्लास के प्रति। मिलते हैं अगली क्लास में नई जोश नई उमंग के साथ, तब तक के लिए bye bye, tata, take care, good night.